नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ खुशबू। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की 5 बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। Antilia Case में पूर्व एनकाउंटर स्पेशलिस्ट Pradeep Sharma गिरफ्तार, उद्धव के चहेते की गिरफ्तारी से संकट में अघाड़ी सरकार। बंगाल में लगातार हिंसा पर ममता बनर्जी का नया झूठ, कहा तृणमूल को बदनाम करने के लिए बीजेपी के गुंडे फैला रहे हैं अराजकता। फर्जी किसान आंदोलन में एक और दिल दहला देने वाली घटना, युवक को जिंदा जलाया, शराब पीने को लेकर हुआ था विवाद। बुजुर्ग की मारपीट वाले वीडियो में अखिलेश के करीबी नेता का आया नाम, राहुल, Owaisi और स्वरा के खिलाफ भी FIR, NSA लगाने की मांग। बीजेपी नेता ने खोली केजरीवाल की पोल, कहा केजरीवाल के आवास पर खर्च हो रहे जनता के 9 करोड़ रुपए, दिखाए दस्तावेज। पहली खबर में बात करेंगे महाराष्ट्र की। NIA ने पूर्व एनकाउंटर स्पेशलिस्ट और उद्धव ठाकरे के चहेते Pradeep Sharma को गिरफ्तार कर लिया है और अब उससे पूछताछ चल रही है। लेकिन इस बीच एक बड़ी हलचल शुरू हो गई है। एक के बाद एक शिवसेना और उद्धव के करीबी नेताओं की गिरफ्तारी से शरद पवार बहुत नाराज बताए जा रहे हैं। डॉक्टर साहब, इसका मतलब क्या ये समझा जाए कि अघाड़ी सरकार अब संकट में है?
देखिए, एक तो कोल्ड वॉर ऑलरेडी चल रहा है कि जिस तरीके से अनिल देशमुख को बदनाम किया गया, इन सेंस फंसाया गया, ये एनसीपी को लगता है कि शिवसेना की वजह से उनका एक लीडर जो गृह मंत्री था वो फंस गया।
जी।
क्या हुआ नहीं हुआ वो तो इन्वेस्टिगेशन आगे जाएगा, लेकिन पॉलिटिकली एनसीपी को लग रहा है कि शिवसेना उसके साथ गेम कर रही है और शिवसेना को लग रहा है कि ये एनसीपी वाले बीजेपी के साथ मिलकर के कुछ गेम कर रहे हैं। कांग्रेस पार्टी को ये लग रहा है कि ये दोनों मिलकर के मुझे मूर्ख बना रहे हैं, इसलिए हम अकेले चुनाव लड़ेंगे। तो ये अलायंस तो बिल्कुल उसमें कई सारी दरारें जो है ऑलरेडी पड़ गई हैं। लेकिन आज की जो खबर आई है वो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो Pradeep Sharma नाम का शख्स है, जिसको सारी मीडिया इनकाउंटर स्पेशलिस्ट बता रही है, वो इनकाउंटर स्पेशलिस्ट तो पहले था। 2019 में इसने नौकरी छोड़ के शिवसेना को ज्वाइन किया और पिछले चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में शिवसेना के टिकट पे वो नाला सोपारा से चुनाव भी लड़ा।
सचिन वाजे दूसरा कैरेक्टर जो उस पूरे गेम में मुख्य भूमिका निभा रहा है, इसको जब नौकरी से निकाला गया, वर्दी इसकी छीन ली गई, तो इसने शिवसेना को ज्वाइन किया। He became the spokesperson, Shiv Sena का स्पोक्स पर्सन भी बन गया। और ये सारी मंडली जो है मिलकर के वो उगाही से, वसूली से लेकर के बम रखने का पूरा काम। खबर क्या NIA की तरफ से आ रही है, कोर्ट में आज पेश किया गया, NIA की तरफ से साफ साफ कहा गया कि जो Mansukh हिरेन की हत्या हुई वो Pradeep Sharma और सचिन वाजे के आदेश पे किया गया। दूसरी खबर कि ये जो जिलेटिन की छड़ें जो आई एंटीलिया के बाहर जो रखी गई वो कहां से आया, तो उसके बारे में बताया जा रहा है कि Pradeep Sharma ने ही मुहैया कराया था। घर में छापामारी होती है, कई सारे अनलाइसेंस्ड वेपन्स भी मिलते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये जो पूरा गैंग है इसका एक कनेक्शन शिवसेना के साथ और दूसरा इनका रिश्ता इस तरह के अपराध के साथ। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, ये लोग एनसीपी के लीडर्स के ऊपर कीचड़ छेड़ रहे हैं कि भाई अनिल देशमुख हमसे 2 करोड़ रुपया मांगा तो उगाही करवाता था, इतने सौ करोड़ रुपए का टारगेट दे रखा था, हम इनके लिए उठाते थे। ये इस तरह की चीजें हो रही है। तो ये जो NIA का जो आज जो एक्शन हुआ है उससे एनसीपी और शिवसेना इन दोनों के बीच की दूरियां और भी बढ़ गई हैं।
जी, तो अघाड़ी सरकार ने जिस तरह के एनकाउंटर स्पेशलिस्ट महाराष्ट्र में पाले हुए हैं, अब नौबत यह आ गई है कि इन एनकाउंटर स्पेशलिस्ट ने ही इनकी जो पार्टियां हैं एनसीपी और शिवसेना, उनके बीच में ही एनकाउंटर करा दिया है। अब बात बंगाल की। ममता बनर्जी ने बंगाल में लगातार हो रही हिंसा का ठीकरा अब बीजेपी पर फोड़ दिया है और आरोप लगाया है कि उनके खिलाफ साजिश रची जा रही है। ममता बनर्जी का कहना है कि टीएमसी को बदनाम करने के लिए बीजेपी ही बंगाल में हिंसा करवा रही है। डॉक्टर साहब, ये तो वही वाली बात हो गई कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे।
देखिए, झूठ भी कई प्रकार के होते हैं।
जी।
एक प्रकार होता है सफेद झूठ, जो देखते ही समझ में आ जाए भाई झूठ है। ममता बनर्जी ने कोर्ट में जाकर के कहा, मैंने ममता बनर्जी की सरकार ने कहा कि जिस दिन से ममता बनर्जी ने शपथ ली उसके बाद से कोई हिंसा नहीं हुई।
जी।
अब ममता बनर्जी कह रही है कि तृणमूल कांग्रेस को बदनाम करने के लिए ये जो हिंसा जो हो रही है वो बीजेपी वाले खुद कर रहे हैं। और तीसरी बात उन्होंने कही कि भाई ये सब जो हो रहा है वो मेरी सरकार को डिस्टेबलाइज करने के लिए हो रहा है। तो ये तीन बातें हुई। अब ये तीनों की तीनों बातें जो है वो झूठ है। पहली बात ये कि जो आपने कोर्ट में जो बात कही वो पहला झूठ इसलिए है क्योंकि लगातार खबरें भी आ रही है, हिंसा भी हो रही है, सोशल मीडिया से लेकर के women commission, national human right commission, इन सब का जो इंडिपेंडेंट फैक्ट फाइंडिंग टीम्स भी जो गई, उन्होंने कहा कि भाई हिंसा जारी है। आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, उस वक्त भी बंगाल में हिंसा जारी है। दूसरी बात जो उन्होंने झूठ कही कि बीजेपी वाले कर रहे हैं, बड़ी अजीब स्थिति है। बीजेपी वाले कर रहे हैं तो बंद कीजिए उनको, बीजेपी वाले कर रहे हैं तो FIR दर्ज क्यों नहीं हो रहा? बीजेपी वाले कर रहे हैं और बीजेपी वाले मुस्लिम पॉपुलेशन को उकसा रहे हैं हिंदुओं के खिलाफ, आप ये कहना चाह रही हैं। कौन आपकी बात को मानेगा? ये सफेद झूठ नंबर 2। और नंबर 3, सफेद झूठ नंबर 3 कि सब कुछ जो ममता की सरकार है उसको डिस्टेबलाइज करने के लिए ये सारा षड्यंत्र रचा जा रहा है। ममता बनर्जी को ये पता होना चाहिए कि जो हिंसा की जो वारदातें हुई हैं उसको लेकर के पीड़ित लोग सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा इन लोगों ने खटखटाया है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर सुनवाई चल रही है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये जो पीड़ित महिलाएं हैं वो अपनी जो दास्तां सुना रही है उससे जज साहबों के जो है ना होश फाख्ते हो गए हैं कि ये किस हिसाब से बंगाल में ये सब चीज़ चल रहा है। दरअसल बंगाल को डिस्टेबलाइज करने का जो पहली वजह है वो है ममता बनर्जी की अपीजमेंट पॉलिटिक्स, कि जो हिंसा करने वाले चूंकि ये मुस्लिम्स हैं ज़्यादा, इसलिए ममता बनर्जी उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले रही है। इस वजह से वहाँ पे ये सिलसिला हिंसा का, आगजनी का, अराजकता का वो बदस्तूर जारी है।
जी, तो बड़ा ही तरस आ रहा है तृणमूल कांग्रेस और ममता बनर्जी पर। कोई भी आता है बाहर से और उन्हें बदनाम करके चला जाता है, और वो भी बिना किसी गलती के। अगली खबर फर्जी किसान आंदोलन से। फर्जी किसानों के अड्डे पर पहले युवतियों से रेप की खबरें आई और अब एक युवक को जिंदा जलाने का मामला सामने आया है। बहादुरगढ़ में किसान आंदोलन के नाम पर बैठे गुंडा गैंग ने शराब पीने के नाम पर एक युवक को जिंदा जला दिया। डॉक्टर साहब, इस फर्जी किसान गैंग पर कोई कार्रवाई आखिर क्यों नहीं होती?
ये अजीब स्थिति है। सरकार, कोर्ट, ये सब लोग पता नहीं क्यों इन गुंडों के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है। दो दो केसेस आ गए जो रिपोर्टेड हैं, अनरिपोर्टेड तो कितने होंगे वो पता नहीं। भाई एक को गैंग रेप हो रहा है, एक के साथ मोलेस्टेशन हो रहा है, और आज ये तीसरी खबर आई है कि पास के गांव का कोई मुकेश शर्मा था, उसको ये लोग बुलाते हैं, शराब पिलाते हैं और शराब पिलाने के बाद उनको शहीद बता देते हैं और किसान लीडर ही उसके शरीर पे तेल छिड़क के उसको आग लगा देते हैं। पुलिस भी आती, उसके भाई का साफ साफ ये जो मैं बता रहा हूं कहानी, ये मृतक के भाई ने पुलिस को बताया है कि इन लोगों ने वहां बुलाया, वो तो ऐसे ही चला गया था और इन लोगों ने एक तमाशा क्रिएट करने के लिए कि भाई किसान शहीद हो गया, उसके लिए ये प्रपंच, क्योंकि सरकार सुन नहीं रही है। जिस लड़की के साथ, बंगाल की बेटी जिसके साथ गैंग रेप हुआ, उसकी मौत के बाद भी इसी तरह से उन लोगों ने लाश को जो वहां पे घुमाया था और ये कहा था कि बेटी जो है शहीद हो गई। अब पता चल रहा है कि उसको तो रेप करके इन लोगों ने मार डाला। इसी तरीके से ये शहीद बनाने की जो प्रक्रिया जो इनकी जो है वो चल रही है।
सुप्रीम कोर्ट ने शाहीन बाग में साफ साफ कहा था कि भाई आप पब्लिक स्पेस पे इस तरह का प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट से ये सवाल पूछना चाहिए कि भाई आप जो फैसला लेते हैं, केंद्र सरकार से भी पूछना चाहिए, दिल्ली पुलिस से भी पूछना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला लेती है वो किस लिए लेती है? सोशल मीडिया में उसको फॉरवर्ड करने के लिए, मजाक बनाने के लिए, तमाशा क्रिएट करने के लिए, या फिर सुप्रीम कोर्ट का फरमान इस देश के अंदर लागू करवाने के लिए? अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के ऊपर भी सरकार और पुलिस अमल नहीं कर सकती है तो ये कहना पड़ेगा कि ये जो सरकार है, ये जो पुलिस है, ये नकारी है।
जी, तो केंद्र सरकार और सुप्रीम कोर्ट इस मामले में कब सख्त कार्रवाई करेंगे ये तो राम भरोसे है। अगली खबर गाजियाबाद मामले पर बुजुर्ग की पिटाई और फिर झूठे वीडियो को लेकर अब नए खुलासे हो रहे हैं। इस मामले में अखिलेश यादव के करीबी समाजवादी पार्टी के नेता उमेद पहलवान का नाम सामने आ रहा है। दूसरी तरफ लोनी के बीजेपी विधायक नंद किशोर गुर्जर ने Rahul Gandhi, असदुद्दीन Owaisi और swara bhaskar के खिलाफ केस दर्ज कराया है और तीनों पर एनएसए के तहत कार्रवाई करने की मांग की है। डॉक्टर साहब, मतलब ये तो बड़ी साजिश निकली।
देखिए, ये जो पूरा घटना है 5 जून की है, 6 जून को शिकायत होती है और 7 जून को ये समाजवादी पार्टी का अखिलेश का जो बहुत करीबी लीडर है, शाहीन बाग में भी बड़ा एक्टिव था, ये सब तो टुकड़े टुकड़े गैंग के लोग हैं, पता नहीं कहाँ से इन लोगों की फाइनेंसिंग होती है, कौन क्या करता है। इसने बाकायदा उस बुजुर्ग को जो भुक्तभोगी था उस वायलेंस का, उसको बुला करके अपने घर में बैठ करके फेसबुक लाइव करता है। अब खबर यह भी आ रही है साथ में कि उस बुजुर्ग को धमकाया गया कि तुम भगवान श्री राम का नाम लो ताकि ये माहौल बन सके। अब वो सारी बातें हो गई, जो ओरिजिनल वीडियो था उसमें ऑडियो नहीं, और ये जो फेसबुक लाइव में ये बात कहलवाया गया कि भाई हमको श्री राम बोलने के लिए कहा गया, हमने नहीं किया तो मुझे पिटाई की और दाढ़ी काट दिया, ब्ला ब्ला जो स्टोरी इन लोगों ने चलाई। अब ये मुद्दा बन गया, मुद्दा बन गया तो Rahul Gandhi भी नासमझी की वजह से उन्होंने ट्वीट कर दिया, swara bhaskar ने कर दिया, बहुत सारे पत्रकारों ने कर दिया, बहुत सारे एजेंडाबाज अफवाह गैंग के जो लोग हैं उन लोगों ने भी कर दिया। इसमें सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये घटना और ट्विटर के साथ केंद्र सरकार की जो जद्दोजहद चल रही है वो दोनों की टाइमिंग मैच कर गई। ट्विटर को अभी जो इंटरमीडिएरी होने का जो फायदा होता है वो विड्रॉ कर लिया गया है, विड्रॉ कर लिया गया है कि वो तो ट्विटर ने चूंकि सरकार के कानून को मानने से इनकार कर दिया तो ये कहा जाएगा कि भाई वो उन्होंने खुद विड्रॉ करवाया है ट्विटर ने। तो अब इन सब के ऊपर केसेस हो रहे हैं और 100 की एक बात, ये जो अफवाह फैलाकर हिंदू मुसलमानों के बीच ये जो जहर घोलने का जो काम होता है और ये बड़े बड़े लोग जो करते हैं, इनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और एक 5-6 महीने के लिए वो तिहाड़ के अंदर इनका भ्रमण होना जरूरी है। वो 6 महीने तिहाड़ जेल के अंदर रहेंगे, अकल ठिकाने आ जाएगा। इनके तो अकल ठिकाने आएंगे ही, बाकी लोग ये जो रिट्वीट करने वाला गैंग है पैसे लेकर के, वो भी डरेंगे।
जी, तो ऐसा लग रहा है कि अब समय आ गया है कि अखिलेश यादव को और तमाम समाजवादियों को किसी बाबा वाबा से कोई ताबीज ले लेना चाहिए योगी जी के खिलाफ साजिश करने के लिए, क्योंकि जो उनके और प्रयास हैं वो तो काम नहीं कर रहे हैं। आखिरी खबर केजरीवाल पर। बीजेपी ने केजरीवाल के एक और फरेब का पर्दाफाश कर दिया है। बीजेपी नेता नवीन कुमार जिंदल का दावा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल अपने सीएम आवास को अपग्रेड कराने के लिए टैक्स पेयर्स के करोड़ों रुपए का इस्तेमाल कर रहे हैं। जिंदल ने अपने खुलासे के साथ साथ कई दस्तावेज भी सामने रखे हैं। डॉक्टर साहब, ये वही केजरीवाल है जो सीएम बनने से पहले बड़े बड़े दावे करते थे।
न एसी लूंगा, न सिक्योरिटी लूंगा, न बंगला लूंगा, मैं तो जी अपने घर ये जो सरकार द्वारा दिया हुआ जो एक MIG flat है मैं उसी से चलाऊंगा। रामलीला मैदान में ये भाषण देता था। मैं इसलिए कहता हूं ये राजनीति का नटवर लाल है। और जब मुख्यमंत्री बना, मैं आपको एक बात बता दूं, मुख्यमंत्री बनने के बाद 1-2 महीने तक झगड़ते रहे ये केंद्र सरकार से कि हमें वही घर चाहिए जिसमें शीला दीक्षित रहती हैं। शीला दीक्षित का एक बहुत बड़ा बंगला हुआ करता था जनपद के ऊपर, और उस फिराक में थे। लेकिन ये तो राजनीति उस हिसाब से करते तो इनको दिया नहीं गया, तो इन्होंने अपना अलग आशियाना क्रिएट किया। वो भी कम बड़ा नहीं है, वो छोटा नहीं है, बहुत बड़ा है, गार्डन वगैरह सब है। और जब ये तो कस्में खा करके आया था, और जैसे ही शिफ्ट हुआ, शिफ्ट करने से पहले ही ना एसी लूंगा ना बंगला लूंगा, 21 एसी लगाए गए, 21 एसीज, बाथरूम भी केजरीवाल का एसी लगा हुआ है वहां। तो ये बेसिकली फ्रॉड है। अब उसको रेनोवेट करने के लिए इतने करोड़ रुपए जो खर्च किए जा रहे हैं, तो ये दरअसल ये टिपिकल, बहुत सारे लोग जो कहते हैं भाई लालू यादव बुरे हैं या फिर मुलायम सिंह यादव बुरे हैं, बहुत सारे इस तरह के लीडर्स के नाम आते हैं कि ये सब जो है सब स्टैंडर्ड लोग हैं, क्योंकि ये राजनीति को पॉल्यूट करने वाले लोग हैं और जिसके खिलाफ पूरा देश कहता है कि भाई अच्छे लोगों को राजनीति में आना चाहिए, ये अच्छा आदमी है, ये हीरा हमने दिल्ली वालों ने चुन करके मुख्यमंत्री बनाया है। जो काम लालू यादव को सीखने में 25 साल लगे, ये 25 महीने में उसका मास्टर हो गया।
दिल्ली में आज भ्रष्टाचार हो कि अव्यवस्था हो, विकास ना हो, कोई प्रोजेक्ट काम ना करे, उगाही हो, ये सब का सब खुलेआम चल रहा है और उसके नाक के नीचे चल रहा है, जो बड़ी बेशर्मी से कहता है कि वो तो बहुत ही ईमानदार मुख्यमंत्री है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।